मामला चाहे दिल्ली जल बोर्ड घोटाले का हो या फिर शराब घोटाले का, Kejriwal से लेकर पूरी आम आदमी पार्टी ईडी के हर समन को अवैध बताती रही। Kejriwal की नकल पर K Kavitha ने भी वही किया और एक कदम आगे बढ़कर ईडी के समन को सीधे Supreme Court में चुनौती दे डाली। लेकिन Supreme Court के तेवर देख K Kavitha को जल्द ही अपनी गलती का एहसास हो गया और झटपट याचिका वापस ले ली। इससे पहले प्रवर्तन निदेशालय ने कहा था कि BRS एमएलसी K Kavitha ने कथित तौर पर दिल्ली उत्पाद शुल्क नीति निर्माण और कार्यान्वयन में लाभ पाने के लिए Arvind Kejriwal और मनीष सिसोदिया सहित आम आदमी पार्टी के शीर्ष नेताओं के साथ साजिश रची थी और उन्होंने इन एहसानों के बदले में आम आदमी पार्टी के नेताओं को 100 करोड़ का भुगतान किया था। ईडी का ये दावा दिल्ली शराब घोटाला के कथित मामले में तेलंगाना विधान परिषद की एमएलसी K Kavitha को गिरफ्तार करने के तीन दिन बाद आया है। K Kavitha को ईडी की एक टीम ने 15 मार्च को गिरफ्तार किया था। 23 मार्च तक सात दिनों के लिए ईडी की हिरासत में उनसे पूछताछ की जा रही है। ईडी ने हैदराबाद में K Kavitha के आवास पर पहुंचकर तलाशी अभियान के बाद उन्हें गिरफ्तार किया था। तलाशी अभियान के दौरान ईडी अधिकारियों ने कहा कि उन्होंने K Kavitha के रिश्तेदारों, सहयोगियों द्वारा बाधित उन्हें किया गया। ईडी ने एक बयान में दावा किया कि उनकी जांच से पता चला कि K Kavitha ने अन्य लोगों के साथ मिलकर दिल्ली उत्पाद शुल्क नीति निर्माण के कार्यान्वयन में लाभ पाने के लिए Arvind Kejriwal, मनीष सिसोदिया सहित आम आदमी पार्टी के शीर्ष नेताओं के साथ कथित तौर पर साजिश रची। बयान में आगे कहा गया कि इन एहसानों के बदले वे आम आदमी पार्टी के नेताओं को 100 करोड़ रुपए देने में शामिल थीं। दिल्ली आबकारी नीति 2021-22 के निर्माण और कार्यान्वयन में भ्रष्टाचार और साजिश के कृत्यों से आम आदमी पार्टी के लिए थोक के विक्रेताओं से रिश्वत के रूप में अवैध धन का एक निरंतर प्रवाह उत्पन्न हुआ। आज तक ईडी ने दिल्ली, हैदराबाद, चेन्नई, मुंबई और अन्य स्थानों सहित देश भर में 245 स्थानों पर तलाशी ली है। मामले में अब तक आम आदमी पार्टी के मनीष सिसोदिया, संजय सिंह और विजय नायर समेत कुल 15 लोगों को गिरफ्तार किया जा चुका है। ईडी ने मामले में अब तक एक अभियोजन शिकायत और 5 शिकायतें दर्ज की हैं। Report, newsofindia.